असलाम लेकुम नाजरीन आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं सजाद हुसायन हूँ दोस्तों लोग हजारों सालों से अंगूर काश्ट कर रहे हैं आपने उन्हें मुख्ती प्रंगों में देखा होगा जैसे सब्स, सुर्ख, सिया, पीला और खुलाबी मार्किट में आम तोर पर दो तरह के अंगूर नजर आएंगे बीज वाले और बीजों के बगए अंगूर में वाइटमिन B1, B2, B6, वाइटमिन C, वाइटमिन E और वाइटमिन K वाफर मिगदार में पाया जाता है अगर किसी शक्स का खुन जमना छोड़ दे, तो छोटा सा कट लगने से मुसलसल खुन बेहने की सूरत में मौत भी वाइटमिन K वाइटमिन C पाया जाता है जो खुन के जमने और सिहत मन्ध हडियों के लिए इंतहाई जरूरी है सेहत और नशनमा के लिए अंगूर को अपनी सिंदगी में शामिल कर ले सुर्ख अंगूर केलिस्टरॉल को कम से कम जजब करके हाई केलिस्टरॉल की सदा से बचाने में मदद करते हैं जिसे हम डिल और ब्लड प्रेशर की बिमारियों से बच जाते हैं अंगूर से दमाग और दिल की बिमारियों को रोकने के साथ-साथ इलाज करने में भी मदद मिलती है अंगूर आँखों के मसाइल और बलड प्रेशर से तहफुस के लिए भी एक बेहतरी गजा के तोर पर इस्तमाल किये जा सकते है कहा जाता है के अंगूर में पानी और फाइबर होता है के लोगों को हाइडरेट रहने आंतों की हरकत को बगाइदगी से रखने और कब्स के खत्रे को कम करने में मदद करते हैं अंगूर में मजूद एंटी ऑक्सिडेंट्स कैंसर की बाज एक्साम से हिफाज़त करने में भी बहुत मददगार थाबित होते हैं आपके जिसम में कैंसर के खुलियात की नशनुमा और फैलाओ को रोखते हैं इसके इलाबा अंगूर शूगर और फोन में शूगर की मददार को कम करने के लिए भी बहुत फायदा मन थाबत होते हैं अंगूर खाने से याताष्ट और दमागी सहथ में भी अधाफा होता है देखें हम जिस तोर में मुझूद हैं इसमें हमारी जात की पहली प्रियालोटी हमारी सकिन है अगर हम सकिन के बारे में बात करें तो अंगूर हमारी सकिन के लिए भी इंतहाई का रावग है जब जिल्स की सहत की बात आती है तो वीटामिन C और एंटी आक्सिडेंट्स मिलकर जादू की तरह काम करते हैं दोनों का इम्तिजाज उम्र भढ़ने की अमल को रिवर्स करता है और बदले में आपको साफ और जवान नजर आने वाली जिल्स फ्राहूं करता है अंगूर में वाइटमिन C और एंटी आक्सिडेंट बाफिर मिलकर में पाए जाते हैं लहाजा अंगूर को एक मुम्किना एंटी एजिंग प्रॉटक्ट के तौर भी इस्तमाल किया जा सकता है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप अपने उन्र से कम नजर आएं तो आप सिर्फ 5-6 अंगूरों का गुटा निकाल कर अपने चेहरे पर 10 मिनट तक हलके से मसाज करें इसे पानी से दो कर खुश कर लें इसे ऐसा बगाईदिकी से करने से आपको चंद ही दुनों में इसके बेहतरी नताइज नजर आना शुरू हो जाएंगे और आप अपनी एज से कम नजराना शुरू होंगे इसके इलावा अंगूर एकनी के इलाज में भी बहुत मदद करते हैं यह फल जिल्द की मुर्दा तेहों को हटाता है और जिल्द को कोमल और नर्म लगता है अंगूर को हम मुख्लिफ तरीकों से अपनी खुराब का हिस्सा बना सकते हैं जैसे सुक के नाश्टे में अंगूर इस्तमाल किया जा सकते हैं इसके इलावा दही के उपर डाल कर भी अंगूरों को खाया जा सकता है केले और खीरे के साथ अंगूरों का बलंड बना कर इस्तमाल किया जा सकता है फलों के एक ताजा प्याले में अंगूर शामिल करें और अपनी शाम को खुशूरत बनाया जा सकता है और इन्हें गर्मियों के खाने के तौर पर भी इस्तमाल किया जा सकता है मज़ेदार मीठे के लिए इन्हें स्टॉपरी, गिरीदार, मेवे, सेब और चॉपलेट के साथ भी इस्तमाल किया जा सकता है इसके इलावा सबसे बिखतरीन हल के दौर पर आप अंगूर का ताजा जूस बना कर भी पी सकते हैं अंगूर का जैम भी बनाये जा सकता है जो बच्चे और बड़े शौक से खाते हैं ताजा अंगूरों का जैम वीजायत से भरबूर और मज़्यदार होता है आप इसको प्रेट और रोटी के साथ भी इस्तमाल कर सकते हैं अंगूरों में अगरचे पानी की मगदार काफी होती है इसलिए इसको खाने के बाद पानी पीने से हमारे जिसम के PS लेवल में खरल पड़ता है और हाजमे का आमल रुक जाता है जिसलिए खाना हज़म नहीं होता है इसलिए बाद सूर्थों में वो घजाया देने की बजाए जहरीले मादे में भी तर्दील हो जाते है इसलिए जरूरी है कि अंगूर खाने से एक घंटा पहले या बाद में पानी पीने से परहिस करें ताके इनके घजाई अज़धा हमारे सिस्टम में दाखिल होते ही अपना काम मुकमल दोर पर इंजाम दे सकी दोस्तों अक्सर आपने सुना होगा कि अपनी हमल के तरण हामला हवातीन को इनके जिसम के कैई हिस्सों में stretch marks का सामना करना पड़ता है अंगूर stretch marks को कम करने के लिए इंतिहाई फाइदा मनसाबत होते हैं ऐसा हयाल किया जाता है कि अंगूर जिनको ज़्यादा रजगता बढ़ाते हैं इससे असानी से stretch marks नहीं बन पाते हैं इसके इलावा ये बात भी common है कि हमल के दुरान अंगूर से हट के लिए नुकसान दे हैं लेकिन दरहकीकत अंगूर आम तोर पर इस वक्त खाने के लिए ठीक होते हैं जब आप तवक्का कर रहे हैं अगर्चे इन में एक anti-oxidant ऐसा पाया जाता है जो बच्चे की निशनमा को नुकसान पहुचा सकता है लेकिन अंगूर में इसकी इतनी मिगदार कम होती है कि आप याप के बच्चे को इससे कोई खत्रा लावक नहीं हो सकता आपने इस वीडियो में अंगूर के बहुत सारे फवाइद और उनको कैसे खाना है कब खाना है से मतलिक मालूमात हासिल की है आपको ये मालूमात कैसी लगी कॉमेंट बाक्स में जरूर बताइएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर तेरें और घंटी के बटन को जरूर दबाए ताके आपको हमारी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके शुक्रिया